चलिए फ्रेंट्स आज हम बना रहे हैं आलू सिदो तो उसके लिए सबसे पहले हमने कढ़ाई में तेल ले लिया है जीरा हींग और लसन प्याज और कटे हुए मिर्च डाल के उसको अच्छे से फ्राई कर लेंगे और जैसे ही वो फ्राई हो जाएगा तब हम उसमें अपने म पोटैटो डाल देंगे और फिर उसको अच्छे से मिला लेंगे तो ऐसे ही हमारा आलू सिदो तयार हो गया थैंक यू